हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे कि vedic Maths की हेल्प से हम Subtraction कैसे कर सकते हैं। तो Subtraction करने के पहले हमें देखना पड़ेगा कि उसकी जो बेसिक टर्म्स होती हैं उनका मतलब क्या होता है। तो एक बार वो रिवाइज कर लेते हैं। जैसे Ekadhikena, Ekadhikena का मतलब है एक अधिक। एक अधिक मतलब जो डिजिट दी है उसमें आपको प्लस वन करना है। जैसे कि मैंने अगर फाइव लिखा और Ekadhikena का जो साइन होगा वो हमें इसके ऊपर एक डॉट लगाना है। तो इस तरीके से अगर डॉट लगाया है तो इसका, इसकी वैल्यू अब हो जाएगी फाइव प्लस वन मतलब इक्वल टू सिक्स। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे थ्री है, थ्री के ऊपर अगर मैं डॉट लगाती हूँ तो इसका मतलब है एक अधिक, Ekadhikena मतलब एक अधिक, इसकी वैल्यू हो गई एक अधिक। तो ये इक्वल हो गया है three plus one equal to four. तो अगर किसी भी डिजिट के ऊपर डॉट लगा है इसका मतलब है उसकी वैल्यू एक अधिक है। अब देखेंगे हम एकान्यून। एकान्यून का मतलब है कि एक कम, मतलब माइनस वन। अब माइनस वन इसको लिखने के लिए जैसे मैं सिक्स लिख रही हूँ, सिक्स के अगर नीचे डॉट लगाती हूँ तो इसका मतलब है सिक्स में से हमें वन माइनस करना है। तो इसकी वैल्यू हो जाएगी six minus one equal to five. ठीक है, ऐसे अगर मैं टू लिखा है, टू के नीचे डॉट लगाया तो इसका मतलब है इसकी वैल्यू क्या हो गई, टू में से आपको माइनस वन करना है, इसकी वैल्यू हो गई वन। ठीक है, तो Ekadhikena एक अधिक और एका न्यून मतलब एक कम। अब है Ekadhikena purvena. पूर्व का मतलब होता है पहले। जैसे मैंने लिखा वन फाइव, अब इसके ऊपर मैंने यहाँ फाइव के पूर्व की संख्या क्या है वन, तो वन के ऊपर डॉट लिखा है तो मतलब इसको मुझे क्या, इसकी वैल्यू, इस पूरे इसकी वैल्यू हो जाएगी, ये वन को हमें टू समझना पड़ेगा। तो इसमें, इसमें वन में आपको क्या करना है, वन के प्लेस पे आपको पढ़ना है वन प्लस वन, ये हो गया टू, मतलब वैल्यू क्या हो गई ट्वेंटी फाइव। तो इसको हमें जिसके ऊपर डॉट है वो प्लस वन करना है, ठीक है, और अगर नीचे की तरफ डॉट लगा है तो माइनस वन करना है। तो इसकी वैल्यू हो गई फिफ्टीन नहीं हुई, इसकी वैल्यू कितनी हो गई ट्वेंटी फाइव। ऐसे ही अगर हमने लिख दिया सेवेंटी टू, और ऊपर की तरफ डॉट लगा है। तो अब इसको सेवन नहीं समझना है, इसको क्या समझना है, इसकी वैल्यू हो जाएगी एट। तो ये जो टेंस पे प्लेस पे जो डिजिट है वो हो गई है हमारी एट, तो इसकी वैल्यू हो गई एटी टू। तो ये ध्यान रखना है, पूर्वेना मतलब पहली वाली, उसके पहले जो लेफ्ट साइड में जो डिजिट है उसके ऊपर डॉट लगा है, ठीक है। अब Ekanyunena purvena, purvena मतलब पहले, तो इसमें जैसे मैंने लिख दिया कि थर्टी सिक्स और हमारा डॉट लगा है नीचे, जब नीचे लगता है डॉट तो माइनस वन करना है आपको, तो थ्री में से आपको माइनस वन करना है, थ्री में से आपने माइनस वन किए टू, तो इसकी वैल्यू हो गई, क्या हो गई, ट्वेंटी सिक्स। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे हमने लिखा है ट्वेंटी फोर और टू के नीचे डॉट लगा है, तो ये टू के नीचे डॉट है, इसका मतलब है टू में से आपको माइनस वन करना है, इसकी वैल्यू हो गई फोर्टी, ठीक है। तो इतना समझ आ गया आपको। अब बात करेंगे हम Complementary digit कि Complementary digit क्या होती है। तो Complementary digit का मतलब है कि टू डिजिट जो हैं ऐसी जिनका सम जो आएगा वो टेन आना चाहिए। जैसे मैंने सिक्स लिखा, अब सिक्स की Complementary digit क्या होगी, सिक्स में हम ऐसा कौन सा नंबर ऐड करें कि इक्वल टू टेन आ जाए, ठीक है। तो सिक्स में किसको करें, फोर को करें, तो ये फोर जो है, फोर क्या हो गई आपकी Complementary digit. ये सिक्स के लिए फोर जो हो गई ये है Complementary digit, ठीक है। तो हर नंबर की नंबर की अलग होगी। अब अगर मैंने फाइव लिखा तो फाइव की Complementary digit क्या हुई, फाइव ही हुई, ठीक है। ये Complementary digit हम लिख रहे हैं, ओके। जैसे मैंने अगर यहाँ पे थ्री लिखा तो थ्री की Complementary digit क्या होगी, सेवन, सम टेन आना चाहिए, ये कॉम्प्लीमेंट्री। सेवन की Complementary digit थ्री है और थ्री की Complementary digit सेवन है। अब अगर टू को देखें तो टू की Complementary digit एट है और एट की Complementary digit टू है। वन की Complementary digit नाइन है और नाइन की Complementary digit वन है। इस तरीके से ये Complementary digit क्या होती है कि उस डिजिट में हम ऐसा कौन सा नंबर ऐड करें कि सम जो है वो टेन आ जाए। तो Complementary digit को हिंदी में हम मित्र संख्या भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गए। इसके बाद हम सम देखेंगे कि Subtraction हम कैसे करेंगे। ना अब देखते हैं कि Subtraction यूजिंग एक न्यून एंड Complementary digit. एक न्यून मेथड से कर रहे हैं, इसका मतलब है कि डिजिट के नीचे आपको डॉट लगाना है, ठीक है। और इस मेथड से करने पे हमें Subtraction कम करना पड़ता है, एडिशन के थ्रू हम Subtraction कर लेते हैं। तो अब शुरू करते हैं। यह है हमारी अपर डिजिट नंबर है 82 और नीचे का नंबर है आपका 54। अब अगर अपर डिजिट कम होती है और लोअर डिजिट अधिक होती है तो हमें वैसे तो कैरी करते हैं, लेकिन vedic Maths में हम क्या करते हैं कि इसकी जो Complementary digit है, फोर की Complementary digit, फोर की Complementary digit क्या है? फोर की Complementary digit है सिक्स, है ना। तो सिक्स को हम ऐड करेंगे टू में, तो फोर की जो Complementary digit है, ये Complementary digit है, इसको हम ऐड करेंगे किससे? टू से। क्या आ गया? एट। यहाँ पर हम लिखेंगे एट। लेकिन इतना हमने किया है तो हम क्या करेंगे, न्यून मेथड है तो इसके नीचे एक डॉट लगाएंगे। अब इसकी वैल्यू एट नहीं है, ये क्या हो गया, न्यून हो गया, इसकी वैल्यू अब सेवन हो गई है। अब सेवन तो फाइव से अधिक है, तो अब हमें कुछ करने की जरूरत नहीं, सेवन में से फाइव हम सिंपली जैसे माइनस करते हैं वैसे कर लेंगे और ये हमारी हम लिख लेंगे टू, तो आंसर आ जाएगा हमारा ट्वेंटी एट। तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये टू डिजिट का था, समझ में ध्यान से देखेंगे आप कि नीचे वाले नंबर की Complementary digit को आपको ऊपर वाले नंबर में ऐड करना है अगर ऊपर वाला नंबर नीचे वाले नंबर से छोटा है, ठीक है। लेकिन अगर बड़ा है ऊपर वाला नंबर तो हम सिंपल जैसे माइनस करते हैं वैसे कर सकते हैं, ठीक है। अब एक और देखते हैं एग्जाम्पल। अब इसमें टू जो है सेवन से छोटा है, तो हमें क्या करना है, सेवन की जो Complementary digit है, सेवन की Complementary digit क्या है, सेवन की Complementary digit है थ्री, क्योंकि इसमें थ्री करेंगे तो टेन बन जाएगा। तो सेवन की जो Complementary digit है उसको इससे ऐड करना है टू, कितना आया फाइव। अब हम इसको फाइव यहाँ लिखेंगे। एक न्यून मेथड है तो हमें डॉट इसके नीचे लगाना है। अब इसके नीचे आपने लगाया तो इसकी वैल्यू हो गई थ्री। अब थ्री भी जो है वो सिक्स से तो कम है, तो अब इसमें क्या करेंगे हम, सिक्स की Complementary digit देखेंगे। सिक्स की Complementary digit होगी फोर, वो लिखा आपने। फोर में आप किसको ऐड करेंगे, फोर को नहीं, ये क्योंकि ये तो अब इसकी वैल्यू थ्री हो गई है, तो फोर में ऐड करेंगे हम थ्री को, क्या आ गया सेवन। तो ये सेवन हम यहाँ लिख देंगे।
ठीक है, अब हमने यहाँ Complementary digit के थ्रू किया है तो एक डॉट इसके आगे यहाँ लग गया। अब ये इसकी वैल्यू कितनी हो गई, टू, और इसकी भी वैल्यू है टू, दोनों की वैल्यू टू हो गई तो मतलब कि बचा क्या, जीरो, टू में से टू गया जीरो, तो आंसर आ गया हमारा सेवेंटी फाइव। एक और एग्जांपल देख लेते हैं इसी मेथड का। अब इसमें आप देखेंगे तो सेवन तो जो है फाइव से अधिक है, तो हमें इसमें कॉम्प्लीमेंट्री वाला डिजिट वाला करने की ज़रूरत नहीं है। हम सिंपल इसको सेवन में से फाइव माइनस करते हैं, वो आ गए टू। ठीक है, अब फाइव जो है सिक्स से छोटा है तो इसमें हमें Complementary digit वाला करना पड़ेगा। तो सिक्स की Complementary digit क्या है, फोर। फोर को आप फाइव में ऐड करोगे तो Complementary digit सिक्स की है फोर और इसको ऐड कर देंगे फाइव से तो क्या आ गया, नाइन। यहाँ हम नाइन लिखेंगे और इसके नीचे डॉट लगाएंगे। ठीक है, अब इसकी वैल्यू कितनी हो गई, सिक्स। अब सिक्स तो फाइव से अधिक है तो कुछ भी करने की जरूरत नहीं, सिक्स में से फाइव आसानी से माइनस हो सकता है तो हमने इसको वन लिख देना है। ठीक है, कुछ और क्योंकि यहाँ पे Complementary digit का कुछ नहीं किया तो इसके नीचे डॉट लगाने की जरूरत नहीं है। इसकी वैल्यू क्या रहेगी, टू ही रहेगी, तो टू में से आप वन को माइनस करेंगे, ये आ गया वन, तो one thousand one hundred ninety two. अब हम देखेंगे कि Subtraction यूजिंग Ekadhikena purvena and Complementary digit. Ekadhikena purvena मतलब एक अधिक वाली मेथड से, मतलब डॉट हमें ऊपर लगाना है डिजिट के ऊपर। ठीक है, एक अधिक करना है, प्लस वन वैल्यू आनी चाहिए। अब हम शुरू करते हैं, तो ये है ज़ीरो और ये है नाइन, तो ज़ीरो तो कम है, है ना। तो हम क्या करेंगे कि नाइन की Complementary digit क्या होगी, वन, तो वन को हम ज़ीरो से ऐड करेंगे, क्या आया, वन, तो हम वन यहाँ लिख देंगे। लेकिन हमने ये Complementary digit के थ्रू किया है तो Ekadhikena से कर रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, नीचे वाली जो डिजिट है इसके ऊपर डॉट लगाएंगे। अब, अब ये ज़ीरो ज़ीरो नहीं है बल्कि इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, अधिक करनी है, प्लस वन करना है इसमें, तो इसकी वैल्यू हो गई वन। अब इसकी वैल्यू वन हो गई तो वन का Complementary digit क्या है, वन की Complementary digit है ये वन हो गई, तो वन की Complementary digit तो नाइन हो गई। तो अब नाइन में आपको ऐड करना है ज़ीरो, तो कितना आया? नाइन आ गया। यहाँ आपने नाइन लिखा, लेकिन ये भी आपने यहाँ पे Complementary digit का यूज़ किया है तो ये डॉट आपका अब यहाँ भी लगेगा। अब इस थ्री की वैल्यू क्या हो गई? एक अधिक, तो थ्री, अब थ्री ये नहीं है, ये इसकी वैल्यू हो गई फोर। अब फोर जो है फाइव से छोटा है तो सिंपली आप इसको माइनस कर सकते हो। फाइव में से फोर माइनस किया वन, तो ये आ गया वन नाइन्टी वन। ठीक है, अब एक और एग्जांपल देख लेते हैं। इसमें आप देख रहे हो जीरो तो फोर से छोटा है, तो हमें Complementary digit देखनी है। फोर की Complementary digit क्या होगी? सिक्स, तो ये सिक्स हो गई Complementary digit. इसमें ऐड क्या करना है? जीरो को ऐड किया आपने, कितना आ गया? सिक्स। हमने यहाँ पे सिक्स लिख दिया। अब यहाँ पे Complementary digit थी तो हम Ekadhikena के थ्रू कर रहे हैं, तो डॉट इसके ऊपर। अब इसकी वैल्यू हो गई वन। ठीक है, अब वन की Complementary digit क्या होगी? नाइन। तो हमने नाइन लिखा, नाइन में हमने ये वाले जीरो को ऐड किया तो इक्वल टू नाइन, हमने यहाँ नाइन लिखना है। अब ये डॉट यहाँ पे आ गया। ठीक है, अब नाइन में वन प्लस मतलब टेन हो गया। अब टेन की Complementary digit क्या है? जीरो। तो टेन की Complementary digit तो जीरो है, जीरो लिखी और इसमें आपको ऐड क्या करना है? सेवन को, तो ये आ गया सेवन और यहाँ हमने सेवन लिखा। अब ये डॉट इधर आ गया। अब इसकी वैल्यू कितनी हो गई? प्लस वन, फाइव हो गया, ये तो ये फाइव हो गया। अब नाइन तो फाइव से बड़ा है तो ये वैसे भी माइनस हो जाएगा, नाइन में से फाइव गया तो ये आ गया आपका फोर। तो आपका आंसर आ गया four thousand seven hundred ninety six. तो इस तरह से हम Subtraction vedic Maths में एडिशन की तरह कर सकते हैं।